हेलो एविवान एक और फैंटिसी प्रिव्यू में मुकाबला है यहां पे साउथ आफ्रिका बनाम नेधरलेंग्स एन यह होगा एच्पी सी इस्टेडियम इन धरम शाला एक बहुत ही बड़िया मुकाबला है यहां पे देखने को मिलना चाहिए साउथ आफ्रिका से ओविसल और लोगों तक पाँच पाए अगर आपको कॉंटेंट पसंदा रहा है तो कॉमेंट जरूर करेगा विन प्रेडिक्शन इस गेम के लिए साउथ आफ्रिका ओविसली इंग उनके लिए अच्छा गेम होना चाहिए यह अब तक उसको हम और डिसकस करेंगे आगे इन पिच पर उससे पहले आप हमारे साथ ट्विटर और टेलिग्राम पर ज़रूर जुड़ेगा जो भी फाइनल टीम्स अपडेट सब कुछ आपको वही पर मिलेंगी और दोनों के लिंक से इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक से जुड़ेगा ताकि कोई भी फेक चैनल से आपका इंकाउंटर ना हो एंड बेल आइकन हिट करिए ताकि जो भी आगे के वीडियो दे उनके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे हैं वेदर रिपोर्ट की बात की जाए तो एक ठीक टाक चांस है इस गेम में की बारिश हो जाए और वो चीज़ों को थोड़ा स्पाइस के लिए ट्रैक थी साथ-साथ में IPL में भी जो पिच्छ थे बैटिंग के लिए अच्छे थे तो कुछ ऐसा expect करेंगा हम यहां पर आप आप देख सकते हूं कि एक जो स्क्वेर बाउंडरी बहुत शॉट भी है 61 मीटर अगर आपको लियम की वह पार ही याद है IPL में बहु बहुत मुश्किल कर देता है जब खराब आउट फील्ड में आप रन अप में चल रहे हो तो जो सैंड है बार बार ऊपर आती है जो सैंड बेस्ट आउट फील्ड है और आपका जो मोमेंटम है वो खराब हो जाता है तो पेसस के लिए वह एक कंसर्न है बट उसके अलावा फील्ड फील्ड में खास कुछ फसरा था बस प्लेयर्स को डाइफ करने में मुश्किलात हो सकती है तो यह हुई पिच रिपोर्ट की बात स्कॉड नीज की बात करने तो लोगिन वन्बीक लास्ट गेम में नहीं खेले थे नेधरलेंड के लिए अब क्या यह मुकाबला खे तो पहले बात करें साथ आफ्रिका की काफी सिमलर साइड यहां पर मैं एक्सपेक कर रहा हूं एक जो चेंज हो सकता है वो है कि यह जो ट्रैक है स्पिन फ्रेंडली उतना ना हो तो मेबी यह शामजी वापस बेंच पर जाके को वापस लाएं बट यह एक और फैक्टर यह वाइल साइब रान एंगल ब्रेक ने थीक टाक नौक खेला था जुल्के करके भी चांसे थीक टाक है तो हम दोनों प्लेस को डिसकस करें हैं हमारे प्लेयर वान पेजर में और क्या सिनारियो में आप दोनों को ले सकते हो उसके लावा लोगन वन भी के एक फिट्निस बेस् तो यह वही एक्सपेक्टेट प्लेइंग लेविंस की बात अब चलते हैं साथ आफ्रिकन टीम की तरफ एंड कौन से होंगे इंट्रेस्टिंग प्लेयर बहुत ही अच्छे फॉम में चल रहे हैं पहले दो इनिंग में 100 मार के आ रहे हैं पहले दो गेम जो इनने खेले थे तो ओविसली इनकी जो ऑपिचुनिटी मीटर है काफी हाय है क्योंकि साथ-साथ में कीपिंग वाल्यू भी देते हैं और रिस्क मीटर थोड़ा है क्यों है मैं ऐसा नहीं कहूंगा कि यह ब्लाइंड रिस्क लेते हैं इसले फुल हाय मीटर नहीं है यह बट कभी-कबार एक क्लासिफाय करते हैं आप देखो कि ऐस्टेलिया के सामने भी कुछ एरी-पहरी शॉट्स खेले उन्होंने जो वह गेट अवे कर गए ऑस्टेलिया ने काफी खराब फीलिंग की वह गेम में बट इनके साथ यही एक प्रॉब्लम होती कि कभी-कभी सेट हो जाते हैं तो चल सब्सक्राइब करना चाहिए इनका जो प्लेंग स्टाइल है बट एक दो इंट्रेस्टिंग मैच अब हर मैच अप के पास में एने क्यों है यह जो टीम्स है एक दूसरे के सामने ज्यादा कुछ खास खेले नहीं है बट कुछ एक दो इंट्रेस्टिंग चीज़े इनके ही नहीं है बट हो सकता है कि जल लग जा रेक्वाइमेंट तो तब यह आएंगे और बैट के साथ भी इनका फॉर्म अच्छा रहा है तो नोट मच पॉइंट पॉइंट डिस्कॉसिंग विंट क्लास इन इनकी फैंटेसी वैल्यू थोड़ी सी प्रॉब्लमाटिक हो सकती है इस गेम में इस प्रॉब्लम के काफी लो आते हैं हमने ऑस्टेलिया गेम में भी देखा था कि क्योंकि टॉप और ने अच्छा कहला इनका मौका काफी कम हो गया था और हैंच जब यह इनका एंट्री पॉइंट होता है तो वही एक प्रॉब्लम पॉइंट बन सकती है बट जैसे खेल सकते हैं अब जैसे ज्यादा से ज्यादा लीक्स जॉइन करोगे आपकी जो रैंकिंग है इंप्रूव होती जाएगी तो ज़रूर खेलेगा माइमास्ट लेवन आप लिंक है इन दिस्क्रिप्शन ओ इस वीडियो और एफर कोड़ एफ सी पी अगर आपको ज्या है ओविसली एक लास खिलाड़ी है बट प्रॉब्लम क्या है कि इविन अगेंस टॉप टीम्स इनकी जो एंट्री पॉइंट होती है 45 तो और के बाद होती है वहाँ पे उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है बट टू टेक और रिस्क एवरी बॉल और चोटी टीम्स के सामने ऐ इनके अच्छी बोलिंग किया है वैसे देखा जाता है इन्हें संवन की जब इन्हें help मिलती है तभी अच्छा डालते हैं बट इन्होंने help ढूंडी है इन सिटुएशन जहां help नहीं मिली चाहे श्री लंका के सामने हो और उस्चेलिया के सामने हो रंस खाये इन्होंने जर इन्हें कुछ खास डिसकस करके मतलब नहीं है इन पे आप कोई भी सिनारियो में प्रॉब्ली रिस्क नहीं लोगे जराल कुट्जी अगर टीम में वापस आते हैं जरूर टीम में जाके ढूंड लेंगे इस हम देखते हैं में साथ आफ्रिका कि इनकी जो फाइव में बोलर को लूं, कवर करूं या नहीं करूं बट विट साथ आफ्रिका वही बात है कि इनका जो सिक्स बोलर है वो भी है माकरम और माकरम तो टॉप सी वी सी चॉइस बनते हैं इनके लिए हर गेम में इनके जो बोलर करना काफी इंपोर्टन है हर गेम में लूंगे इंगी डी पूरी तरीके सब पकड़ के रखाए एक भी रन इदरोदा नहीं जाने दिया कोई भी फाल तू बॉल नहीं डाली इन्होंने और बहुत ही अच्छा इंपक्त है इनका गेम पे तो वाइल पॉइंट सिस्टेम में ना दिखाया जाए या विकेट्स कॉलम में ना दिखिया बट आइधिंग बहुत ही अच्छा खेले हैं जरू नहीं कुछ टीम में आप ग्रैंड लीग सी वी सी भी ट्राइ करो बेस्टीम में तो बिल्कुल रहेंगे ही तबरेश शामजी नेधरलेंज की सामने खेलते हैं तो यह एंड केशव माराक जोनों ही इंपॉर्टन हो जात तो वो हिसाब से आप एक रिस्क ले सकते हो उसके अलावा यह मेरी बेस्टीम में तो बिल्कुल जगह ढूंड लेंगे तो यह हुई साथ आफ्रिका के प्लेयर्स की बात अब चलते हैं तो आप चलते हैं टीम नेधरलेंज की तरफ पहले प्लेयर यहां से मैक्स डाउड आ है कुछ खास नहीं रहा है तो वो इसाब से डोंट सिंग करेंटली टीम में जगह बनाएंगे आप जील टीम में बेशक ट्राइ कर सकते हो विक्रम जीट सिंग मुविंग बॉल के सामने इनके कंसर्ण हैं अमने देखा है विद्ध साथ आफ्रिकन बोलर्स की इन्होंने भी हेल्प कैसे ना कैसे ढूंडी लिए तो वो इसाब से ये भी बेश टीम में एक रिस्की बन जाते हैं बैस डिलीडी ओविसली वेरी हाई उन ऑपर्टुनिटी क्यूंकि डालेंगे पूरे की वो पूरे ओवर्स साथ साथ में वन डाउन बैटिंग भी करेंगे तो अगर अच्छी पारी खेल के गए थे बट स्टार्टिंग में थोड़ा रिस्क लेते हैं इस बात का ध्यान रखेगा पाकिस्तान ने वो उप्रचुनिटी ऐली सीव नहीं की बट यह स्टार्टिंग में जरूर कुछ रिस्क लेते हैं वहां पर मौका बन सकता है यह भी ठीक कि इतने प्लियर्स वैसे भी लेने है क्वालिटी के साब से ओविसली कोई मैच अप नहीं है कोई मैच नहीं है इनका विद्ट साथ आफ्रिकन साइट कॉट एडवर्ड वाइल यह करें आपके पास अल्रेडी दो कीपर से साथ आफ्रिका से मेरी जीएल टीम से बिलकुल इ यह इंट्रेस्टिंगली 2008 में साथ आफ्रिका के लिए अंडर नाइंटीन में बहुत ही यादगार के आज के लिए जाने जाते हैं बिलकुल जाके हाइलेट्स देखेगा बट ठीक टाग पिक हैं वापस जीएल ही पिक रहेंगे यह बेस टीम में तो जगया है नहीं मिलेग एक्सचेंज मेंडू का लीडर कोड चल रहा है और हमारा रेफर कोड है fcp कुछ टॉप प्राइस है वहाँ पे तो जल्दी से साइन अप कर लो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक नो टीडियस एंड जीएस टी आप है यह रॉल अफ वैंडम और बहुत सालों क प्रॉब्लिम क्या है कि इनकी ऑपर्चुनिटी इस गेम में क्यूंकि कुछ लेफ्ट हैं अगर अप टॉप सेट अप हो गए यह डेविड मिलर नीचे थोड़ी जल्दी आ गए हैं साथ-साथ में नीचे सेट अप हो गए तो फिर रॉल-उफ की ऑपर्चुनिटी वहाँ पर कम हो सकते हैं इस दोनों जो प्लियर्स हैं उन्हें लेक साइट पर खेलना काफी पसंद है तो जील में ट्राय कर सकते हो रॉल-उफ रैंडम-वर आरियन-दक एक बहुत इंट्रेस्टिंग बन सकते हैं ग्रैंड लीग में क्यूंकि वाइल इनकी ऑपर्चुनिटी ठीक टाक रहेगी विद बॉल याद रखे कि यह पावपले में बहुत यूज किये जाते हैं और क्विंटन डिकॉप को ऑफस्पन के सामने तकलीफे हैं तो वहां पर आरियन-दक का रोल बन सकता है बिल्कुल आप इने जील सिनारियो में ट्राय करी है जहां पर आप कुंटन ड अच्छी पिक बन सकते हैं स्पेशली इन फॉर्स बोलिंग क्लीन ठीक टाक लगें प्रॉब्लम क्या इन्हें ज्यादा इसके लिए जाना जाते हैं कि जब हैल्पो फॉफ्राम दे ट्रैक तब ही आके कुछ असर कर सकते हैं बट मुझे काफी आवरेज लगे इन लास्केम अच्छे बोलर एंड अच्छे पेस से डालते हैं बैटिंग भी करते हैं डाउन दी ओडर तो खेलेंगे तो जरूर मेरी टीम में जगे इन्हें मिल रहेगी फिर चलें आगे की तरफ यहां पर शरीज आइमद का खेलना अनलाइकली लेग लेग ब्रेक बोलर हैं पर क्योंक जो मैं बात कर रहा था चोटा सैंपल साइज है पांच बॉल्स काई बट आउट हुए एक बार विक्रम जीत सिंग वसे मारको यांसन अब अगर अप्रंट कुछ मूवमेंट रहा तो विक्रम जीत सिंग बिलकुल इस मैच अप के विक्टिम बन सकते हैं वापस एक बार अगर आरियन दज जल्दी आते हैं अगर वो जल्दी विकेट चला जाता है तो पॉल मैं मेकरें दूसरे साइट से भी रासी को अटाक करेंगे तो ग्रैंड लीग में अगर आप कोई भी तरीके से सोच जोगी एक दो टीम में अगर आपको रैसी एंड कुंटिन डिकॉक को ब्रॉप करना है तो कौन से बोलस पर आपको बैंक करना है वो आपको आपके सामने दिख रहा है तिंक यह बहुत ही अच्छा एक ग्रैंड लिग इंसाइट बन के आ सकता है अगर यह सिनारियो बनता है ओविसली आप यह ज्यादा टीम में नहीं ट्रै कर सकते है बहुत ही अब चलते हैं हमारी बेश टीम की तरह तौह पट्रैसी टीम की तरफ यॉणटीम की तरह और फैंटसी टीम की पहले इंसार की आप सब यह फ्री कॉंटेस बिलकुल जॉइन करल नहीं हां पर आपको दिख रहे हैं कुछ टॉप ठैस तो डोंन M क्लासिन बैटिंग से रैसी वैंड डासिन जैसे मैंने का बिलकूल बैक करूंगा और बवुमा फिफ्टी-फिफ्टी कॉल आल राउंडर्स में एडिन माकरम माको यैंसिन बैस्ट दिलीडी तीनों स्ट्रेटफ़वर्वर चॉइस है कॉलन एकमिन में भी इतना ना डालें इ अगर एक ना खेले इनमें से तो मैं ले लूँगा यहां से जराल कुर्ट्जिया तो अभी के लिए यह जो दस प्लेयर्स है इंग मेरी टीम में बिलकुल जगह बना लेंगे जो लास्ट प्लेयर होगा अगर लोगन वन भी खेलते हैं तो मैं उन्हें ले लूँगा इस फिर हमें पता है कि विद बॉल भी थोड़ी हमें मिल जाएंगी उनसे और साथ-साथ में बैटिंग वाली बे मिल जाएगा बट ऑल इन जो बाकी की टीम है प्रिटी सिमिलर लग रही है मुझे और मैं यहां पर यह लास्ट जो स्लॉट है अभी के लिए को लेके जा रह जैसे इन्होंने लास्ट गेम में डाला था इसिंग बहुत अच्छा इंपैक्ट बना के दे सकते हैं हमें पता है कि वह जो जो ऑस्फिन वाली वीटन से डिकॉक की यहां पर अगर एक्स्प्लोइट हो गई प्रॉब्लम क्या है कि विद विकेट कीपर और जल्दी आउट ह कम हो जाते हैं उनसे वाइल विद द बोलर हमें पता है की वीक टीम के सामने कैसे न कैसे एकाद विकेट उन्हें मिली जाता है तो हैंस मैं थोड़ा उस हिसाब से नहीं से लेक्षिन परसेंटेज हिशाब की नहीं बट जो गेम सिटूएशन के साब से लिक रबाड़ा क्यों क्यों अभी के लिए मुझे नहीं लग रहा कि कोई भी ऐसा है जो वर्दी है अगर मैं आफ्टर पिच ऐसा कुछ लगा तो आपको बता दूंगा मैं टेलेग्राम ग्रैंड लीग से लिए इस गेम में ज्यादा कुछ नहीं है तो इसका यह मतलब है कि एक 14-15 प्लियर के पूल से ही mostly dream team बनाई जाएगी and hence आप ज्यादा rotate करें ज्यादा teams बनाई है based on this preview चाहिएगी तो एक और बार पीछे जाके preview देख के समझ लिजे कि कौन से प्लियर को आप rotate कर सकते हो and वही साब से एक team बनाई है and at the rate fantasy cricket pro पे ज़रू जड़ेगा for final teams, updates, all that and more remember to hit the like button and comment जरू करेगा just for fun आपको क्या लगता है कितने रन मनाएंगे Aiden Markram, जल्दी मिलेंगे एक और preview के लिए, thank you so much for tuning in and thank you so much for all your support